Good morning dear students. Swami Vivekananda के राजकीय महाविद्यालय में जो आपका यूट्यूब चैनल चलाया जा रहा है उसमें आपका स्वागत है। देखो, अभी तक हम लोग तीन चैप्टर डिस्कस कर चुके हैं। आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक नेक्स्ट चैप्टर में, जिसमें दो तीन पार्ट हैं। तो इसमें हम लोग एक पहला पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है पॉलीमर। देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये पता होना चाहिए कि पॉलीमर क्या होते हैं। समान अथवा भिन्न संरचना वाले सरल एवं कम अणुभार वाले अणु आपस में मिलकर के बहुलक बनाते हैं। मीन्स छोटे अणु मिलकर के बड़े अणु बनाते हैं। तो जो बड़ा अणु होता है उसे हम लोग बोलते हैं बहुलक, तथा ये प्रक्रिया जो है या ये जो प्रोसेस है उसे हम लोग बोलेंगे पॉलीमराइजेशन। क्या बोलते हैं इस प्रोसेस को? पॉलीमराइजेशन। वह छोटी संरचनात्मक इकाई जिससे मिलकर बहुलक का निर्माण होता है उसे हम लोग एकलक बोलते हैं, मोनोमर बोलते हैं। सीधा सा कंसेप्ट है। देखो, आपको क्या करना है कि जो मोनोमर हैं वो मिलकर के क्या बनाएंगे? पॉलीमर। ये ध्यान रख लेना। एक एग्जाम्पल भी मैंने यहाँ पे लिखा है। अगर उस एग्जाम्पल की हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, तो देखो ये जो एग्जाम्पल है उसमें मैंने लिखा है एन मॉलिक्यूल किसके? प्रोपीन के। तो ये एक तरह से ये मोनोमर हो गया। क्या है ये? ये मोनोमर है। और जब मोनोमर मिलेंगे बहुत सारे तो ये पॉलीमर बनेगा जिसका नाम होगा पॉलीप्रोपीन। क्या नाम होगा इसका? पॉलीप्रोपीन। अब देखो, पॉलीमर क्या है, मोनोमर क्या है, पॉलीमराइजेशन क्या है, ये तीन टर्म्स यूज हो गए हैं। अब हम लोग देखते हैं डिग्री ऑफ पॉलीमराइजेशन, कि डिग्री ऑफ पॉलीमराइजेशन क्या होता है, मतलब बहुलीकरण की मात्रा, या हम लोग ये कह सकते हैं तो किसी पॉलीमर में उपस्थित मोनोमर की संख्या, कि जो भी पॉलीमर हमने बनाया है उसमें कितने मोनोमर जुड़े हैं, वो संख्या जो होगी, वो मोनोमर्स की जो संख्या होगी उसको बोलते हैं डिग्री ऑफ पॉलीमराइजेशन। ठीक है, एक नया टर्म यूज करते हैं ओलिगोमर। ओलिगोमर क्या होते हैं? वे पॉलीमर जिनमें मोनोमर्स की संख्या दस से सौ के बीच में होती है। कोई भी पॉलीमर जिसमें मोनोमर्स कितने हो, दस से सौ के बीच में, तो उसे हम लोग बोलते हैं ओलिगोमर। और हाई पॉलीमर किसे बोलेंगे? वे पॉलीमर जिसमें मोनोमर्स की संख्या सौ से अधिक होती है उसे हम लोग बोलते हैं हाई पॉलीमर।
तो ये सारे टर्म्स जो हमने यूज किए हैं, जो बताए हैं मैंने आपको, ये सारे आपको ध्यान में रखना है, ये ध्यान रख लेना आप लोग सारा कुछ, ठीक है। आगे चलते हैं, बहुलकीकरण पॉलीमराइजेशन क्या होता है ये देखते हैं हम लोग अब। बहुलकीकरण या पॉलीमराइजेशन, मोनोमर से पॉलीमर बनने की मैकेनिज्म को पॉलीमराइजेशन कहते हैं। कि अगर आपके पास मोनोमर थे, मोनोमर थे बहुत सारे, उनसे पॉलीमर बन गया, तो ये जो प्रोसेस या जो मैकेनिज्म है उसे हम लोग पॉलीमराइजेशन बोलेंगे। पॉलीमराइजेशन दो प्रकार का होता है। नंबर वन एडिशन पॉलीमराइजेशन। देखो एडिशन पॉलीमराइजेशन में क्या होता है, समान या भिन्न अनसैचुरेटेड मोनोमर के एन अणु परस्पर संयुक्त होकर के एक विशाल अणु बनाते हैं। इस प्रक्रिया में द्विबंध टूटता है तथा मोनोमर्स के अणुओं का योग होता है। इस प्रक्रिया में पॉलीमर का अणुभार मोनोमर के अणुभार का सरल गुणक होता है। This is very important thing, this is very important thing कि जो पॉलीमर का अणुभार होगा वो मोनोमर होगा, उसका सिंपल मल्टीप्लिकेशन होगा। जितनी यूनिट जुड़ेंगी उस संख्या को एक मोनोमर के मॉलिक्यूलर वेट से गुणा कर देंगे तो पॉलीमर का मॉलिक्यूलर वेट आ जाएगा, ठीक है। आगे और क्या इंपॉर्टेंट है, एक लाइन और है इसमें, मोनोमर और पॉलीमर का मूलानुपाती सूत्र एक समान होता है। जो फंडामेंटल फॉर्मूला है वो क्या होगा, दोनों का सेम होगा, ये ध्यान रख लेना। Example polythene, polystyrene and polyvinyl chloride. यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो देखो किसी भी मोनोमर के एन मॉलिक्यूल है, ये पॉलीमर बनाएंगे। जैसे ये एथीन है तो ये हो जाएगी पॉलीथीन, ये टेट्राफ्लोरो एथेन एथीन है तो ये पॉलीमर बना लेगा, इसका नाम वैसे बेसिकली टेफनॉल होता है। ये स्टायरीन है, स्टायरीन के एन मॉलिक्यूल है तो ये आपस में जुड़ करके पॉलीस्टायरीन बना लेंगे, ये ध्यान रख लेना आप लोग, ठीक है। तो ये जो मैकेनिज्म है या जो ये जो तरीका है इसको हम लोग बोलते हैं एडिशन पॉलीमराइजेशन। कौन सा पॉलीमराइजेशन है ये? Addition polymerization. दूसरी जो मैकेनिज्म होती है वो होती है कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन और step growth polymerization. Condensation polymerization और स्टेप ग्रोथ, ऐसे मोनोमर जिनमें एक से अधिक प्रकार के क्रियात्मक समूह उपस्थित होते हैं, परस्पर संघनित होकर बहुलक बनाते हैं। ये प्रक्रिया कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन और स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन कहलाती है। इस अभिक्रिया में एक के बाद एक पद भाग लेते हैं और पदों की एक श्रेणी स्थापित हो जाती है, इसलिए इसे स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन कहते हैं। और इस मैकेनिज्म के प्रत्येक पद में एक छोटा जैसे H two O, N H three, R O H आदि का निष्कासन होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो यदि हमारे पास कोई एल्कोहल है, किसी कंपाउंड का जो पार्ट है, एक जो मोनोमर है उसका एल्कोहलिक पार्ट है और दूसरे का एसिडिक पार्ट है, तो ये दोनों रिएक्शन करके एस्टर बनाएंगे। इसके लिए देखो एक एग्जांपल हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। ये आपका ग्लाइकोल है और ये टर्थेलिक एसिड है। तो इसका लगभग ओ एच और इसका सी डबल ओ एच, दोनों फंक्शनल ग्रुप आपस में रिएक्शन करेंगे। यहाँ से एच टू रिलीज होगा, क्या निकलेगा यहाँ से, एच टू रिलीज होगा। और जब एच टू रिलीज होगा तो आपके पास जो बनेगा, जो, जो, जो पॉलीमर जो बनेगा उसमें एस्टर ग्रुप होंगे और उसमें बहुत सारे एस्टर ग्रुप होंगे, इसलिए हम लोग इसे बोलेंगे पॉलीएस्टर। क्या बोलेंगे इसे हम लोग, पॉलीएस्टर, ये ध्यान रख लेना, ठीक है। तो ये आपका हो गया है स्टेप ग्रोथ। अब हम लोग बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ पॉलीमराइजेशन की। तो देखो मैकेनिज्म ऑफ पॉलीमराइजेशन बेसिकली दो टाइप का होता है, एक फ्री रेडिकल पॉलीमराइजेशन होता है और एक आयनिक पॉलीमराइजेशन होता है। तो यहाँ पे हम लोग पहले डिस्कस करेंगे फ्री रेडिकल पॉलीमराइजेशन के बारे में। ये मैकेनिज्म फ्री रेडिकल मध्यवर्ती के द्वारा संपन्न होती है तथा ये अभिक्रिया निम्न पदों में संपन्न होती है। निम्न पदों में देखो सबसे पहला जो पद है उसमें सबसे पहले फॉर्मेशन ऑफ फ्री रेडिकल, इस पद में सर्वप्रथम मुक्त मूलक का निर्माण होता है। और मुक्त मूलक का जो फॉर्मेशन होता है वो बेसिकली हमेशा पेरोक्साइड से होता है। जब पेरोक्साइड को हम लोग हीट देते हैं या फिर सनलाइट देते हैं तो उसका होमोलाइटिक क्लीवेज होगा, इस बॉन्ड का होमोलाइटिक क्लीवेज होगा और होमोलाइटिक क्लीवेज से पेरोक्साइड फ्री रेडिकल बनेगा। कौन सा फ्री रेडिकल बनेगा? पेरोक्साइड फ्री रेडिकल बनेगा, ये ध्यान रख लेना। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग बेंजाइल पेरोक्साइड ले लें, क्या ले लें हम लोग, बेंजोइल पेरोक्साइड ले लें, जब इसका होमोलाइटिक क्लीवेज होगा तो वही पहले फ्री रेडिकल बनेगा, बेंजोइल या बेंजोइट हम लोग इसको फ्री रेडिकल बोल सकते हैं। फिर इसमें से सी ओ टू एलिमिनेट होगा तो ये आपका फिर फिनाइल फ्री रेडिकल बनेगा। ऐसे अगर हम लोग एक वेल नोन कंपाउंड होता है ए आई बी एन, जिसे बोलते हैं एजो आइसोब्यूटायरोनाइट्राइल, इसका भी जब हम लोग हीट देंगे या फिर सनलाइट देंगे तो समांश विखंडन होकर के ये वाला फ्री रेडिकल बनता है। तो ये पहली स्टेप है फ्री रेडिकल पॉलीमराइजेशन में, जिसमें कि पहली स्टेप में किसका फॉर्मेशन होता है, फ्री रेडिकल का। दूसरी स्टेप की बात करते हैं, चेन इनिशिएशन स्टेप।
श्रृंखला को प्रारंभ करने वाला पद। देखो इसमें कोई भी फ्री रेडिकल मोनोमर से रिएक्शन करके एक नया फ्री रेडिकल बन जाता है और उस नए फ्री रेडिकल में जो मोनोमर यूनिट है वो इस फ्री रेडिकल से जुड़ जाती है। जो तीसरी स्टेप है वो चेन प्रोपोगेशन स्टेप होती है और चेन प्रोपोगेशन स्टेप में क्या होता है कि जो जो पॉलीमर का जो चेन इनिशिएशन स्टेप है उसमें नए मोनोमर्स जुड़ते जाते हैं। देखो ये मोनोमर जुड़ा तो दो मोनोमर यूनिट जुड़ गई, फिर एक और मोनोमर जुड़ा तो तीन मोनोमर यूनिट हो गई, फिर एक मोनोमर यूनिट जुड़ी तो फिर चार मोनोमर यूनिट हो गई। इस स्टेप में जो मोनोमर यूनिट आपस में जुड़ रही हैं वो एक चार तरह से जुड़ सकती हैं कि दोनों का एक का टेल और दूसरे का हेड जुड़ जाए, दोनों का टेल वाला पार्ट जुड़ जाए। तीसरी पॉसिबिलिटी क्या होगी हमारे पास, दोनों का हेड जुड़ जाए और एक का हेड और एक का टेल जुड़ जाए। तो जो मोनोमर्स यूनिट आपस में जुड़ रही हैं वो चार तरीके से जुड़ सकती हैं। और लास्ट में जो होगा यहाँ पे वो होगा श्रृंखला को समाप्त करने वाला पथ। श्रृंखला समाप्त कैसे होगी? अब श्रृंखला को समाप्त निम्न प्रकार से हो सकते हैं, दो मुक्त मूलक युग्मन के द्वारा श्रृंखला को समाप्त कर सकते हैं। कि जब पॉलीमराइजेशन चल रहा है और बहुत सारे फ्री रेडिकल बन रहे हैं, उसी टाइम कोई दो फ्री रेडिकल आपस में डाइमराइजेशन कर जाएं, युग्मन हो जाए उन दोनों का, तो वो दोनों आपस में जुड़ करके डाइमराइजेशन के थ्रू जुड़ जाएंगे और इससे इस रिएक्शन से जो एक नए फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन नहीं होगा, और जब फ्री रेड नए फ्री रेडिकल्स का फॉर्मेशन नहीं होगा तो रिएक्शन जो होगी वो वहीं पे स्टॉप हो जाएगी। ठीक है, तो ये सारा जो था फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के बारे में था। नेक्स्ट क्लास में हम लोग आयनिक मैकेनिज्म के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।